जब कभी आपने अपने Facebook Page का username चेंज करने की कोशिश की है लेकिन आपको एक एरर शो हुआ, you are not eligible to create a username. इस video में मैं आपको इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा, तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर ये सॉल्यूशन आपके लिए काम करे तो video को लाइक ज़रूर करना। हेलो दोस्तों, मैं हूं Parveender और आप देख रहे हैं My Blog Mantra. Latest digital marketing, SEO, social media, blogging और ऑनलाइन बिजनेस से रिलेटेड टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कीजिए। चलिए आज की video शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, ये जो एरर है you are not eligible to create a username, ये एरर Facebook Page में क्यों आता है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा वो ट्रिक जिसका यूज़ करके आप अपने Facebook Page का username चेंज कर सकते हैं। इसके चार ही मेन रीजंस हैं। पहला रीज़न है आपके Facebook Page पर 25 लाइक से कम है। दूसरा रीज़न है आपकी फेसबुक प्रोफाइल न्यू है, यानी आपने रिसेंटली ही फेसबुक अकाउंट बनाया है। और तीसरा रीज़न है आपके Facebook profile phone number verified नहीं है। चौथा रीज़न है आपने रिसेंटली एक से ज़्यादा Facebook Page बनाए हैं या फिर आपका Facebook Page न्यू है। चलिए अब बात करते हैं उस ट्रिक की। इस ट्रिक के अंदर आपको अपने Facebook Page पे किसी और को एडमिन बनाना है और उसकी फेसबुक आईडी से username चेंज करना है। चलिए प्रैक्टिकली video में देखते हैं। सबसे पहले आपको Facebook Page ओपन करना है। अब पेज ओपन होने के बाद सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही पेज सेटिंग्स ओपन होंगी। पेज सेटिंग्स ओपन होने के बाद आपको लेफ्ट साइड में पेज रोल्स दिखाई देगा, उस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ से आप अपने Facebook Page के लिए न्यू एडमिन, एडिटर, मॉडरेटर या एडवर्टाइजर ऐड कर सकते हैं। अब आपको assign a new page role के नीचे टाइप ए नेम और ईमेल एड्रेस वाले बॉक्स पर क्लिक करके अपने फ्रेंड या किसी दूसरी फेसबुक आईडी को टाइप करना है जिसका एक्सेस आपके पास हो। यहाँ मैं अपनी आईडी ऐड करता हूँ। उसके बाद आपको पेज रोल में एडमिन सेलेक्ट करना है और ऐड पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही वेरिफिकेशन के लिए आपके पास एक पॉपअप ओपन होगा। यहाँ आपको अपना फेसबुक अकाउंट पासवर्ड टाइप करना है और सबमिट पे क्लिक कीजिए। अब आपका न्यू एडमिन ऐड हो चुका है, जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं। अब आपको ये न्यू एडमिन वाली फेसबुक आईडी ओपन करनी है और नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ आपको पेज एडमिन की इनविटेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करके अपने Facebook Page name पे क्लिक करना है। अब आपका Facebook Page ओपन हो चुका है। यहाँ आप देख सकते हैं कि इस पेज के ज़ीरो likes हैं। अब पेज नेम के नीचे क्रिएट पेज Username पर क्लिक करना है।
आप फेसबुक username को अबाउट सेक्शन से भी एडिट कर सकते हैं। क्रिएट पेज username पर क्लिक करते ही आपके सामने क्रिएट पेज username का एक पॉपअप ओपन होगा। यहाँ आपको username टाइप करना है। ध्यान रहे, आप की सिर्फ अवेलेबल username ही ले सकते हैं। जब आपके username के सामने राइट टिक शो हो, उसके बाद क्रिएट username पर क्लिक कीजिए। अब जैसे ही आपका पेज रिलोड होगा तो आप देख सकते हैं कि आपका Facebook page username change हो चुका है। आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।